अस्सलाम वालेकुम जी, welcome है आप सबका Reda food factory YouTube channel पर। आज मैं आप लोगों को सिखाऊंगी बिल्कुल नई रेसिपी crispy fish fry कैसे बनाई जा सकती है। न्यू स्टाइल में बनाना सिखाऊंगी। नया साल आ गया, New year आ गया, तो उसके लिए नई रेसिपी तो बनती है। इतनी क्रिस्पी बनेगी कि आप बाज़ार की जो fish fry है उसे भूल ही जाएंगे और हमेशा घर पे बनाएंगे। तो बगैर टाइम वेस्ट किए रेसिपी को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैंने Rohu Fish ली है, दो किलो Rohu Fish है और Rohu Fish को मैंने बहुत अच्छे से धोया है क्योंकि जब हम बाज़ार से फ़िश ख़रीदते हैं तो वो नमक लगा के देते हैं, तो आपने वो नमक को बहुत अच्छे से धोना है, ठीक है। और ये फ़िश कांटे वाली है, आप बोनलेस फ़िश भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और फ़िश में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। अब इसमें डालेंगे one tablespoon fresh lemon juice, यानी कि ताज़ा लीमू का रस। ये डालना ज़रूरी है, इससे फ़िश की जो स्मेल है वो ख़त्म होती है। वन टेबल स्पून अजवाइन, अजवाइन को इस तरह आपने हाथ से मसल के डालना है। अजवाइन डालने से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है फ़िश में, तो लाजमी डाली जाती है। तीन खाने का चम्मच दरदरी पिसी हुई हरी मिर्चें, चार खाने का चम्मच लहसुन की पेस्ट। ये खाली लहसुन की पेस्ट है, आपने लहसुन अदरक की पेस्ट नहीं डालनी, सिर्फ लहसुन की पेस्ट ही ऐड होगी। और ये है Fry fish मसाला, मैंने एक पूरा पैकेट Fry fish मसाला का डाला है। पाँच सॉरी पचास ग्राम Fry fish मसाला है। आप कोई से भी कंपनी का यूज़ कर सकते हैं। मैंने शान का इस्तेमाल किया है, मैंने आपको दिखा भी दिया है। और अब ये पूरा आपने जो पैकेट है इस फ़िश में डाल देना है, क्योंकि फ़िश की क्वांटिटी ज़्यादा है इसलिए पूरा पैकेट ऐड होगा। अगर आपकी फ़िश वन के जी है तो आपने हाफ़ पैकेट डालना है और सब क्वांटिटी चीज़ों की हाफ़ कर देनी है। और अब इसका टेस्ट बैलेंस करने के लिए इसके अंदर one tablespoon chilli flakes add होगी। ये आपकी मर्ज़ी है, अगर स्पाइसी पसंद करते हैं तो डालें, वरना स्किप कर दें। और अब बस आपने इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। सिर्फ लीमू का रस ही एक लिक्विड इंग्रेडिएंट है, उसके अलावा कुछ भी नहीं डालना, पानी तो बिल्कुल ही नहीं डालना। बस इसी तरह मिक्स करना है और इसे अच्छे से मिक्स करना है। जब इस तरह से सब फ़िश पे मसाला लग जाए तो इसको आपने प्लेट से कवर करना है। अब आपकी मर्ज़ी है आपने इसको कितनी देर के लिए मैरिनेट करना है। मैं इसको पूरी रात के लिए मैरिनेट कर रही हूँ, आप सिर्फ एक घंटे या फिर दो घंटे के लिए भी मैरिनेट करने के लिए रख सकते हैं। अब पूरी रात मैरिनेट करने के बाद यानी कि अगले दिन मैं दोबारा से फ़िश को ले आई हूँ। आप देख सकते हैं फ़िश बिल्कुल अच्छे से सेट है। अब आपने लेना है एक अदद कप। अब आते हैं सबसे मेन पार्ट की तरफ, जो कि एक, एक नई तरीका है रेसिपी बनाने का, मतलब fish fry करने का। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने लिए दो अंडे, क्योंकि ये स्मॉल साइज़ के देसी अंडे हैं। अगर आपके पास एक जो रेगुलर अंडे आते हैं वो है तो आपने एक अदद लेना है लार्ज साइज़ में। फोर टेबल स्पून इसके अंदर बेसन ऐड होगा, फोर टेबल स्पून इसके अंदर फ्लोर ऐड होगा यानी कि मैदा, और थ्री टेबल स्पून इसके अंदर ऐड होगा कॉर्न फ्लोर यानी कि तीन खाने का चम्मच। और थोड़ा थोड़ा करके आपने इसमें पानी डालते जाना और मिक्स करते जाना है। अब इस पॉइंट पे आपने इस बात का ख्याल रखना है, फ़ौरन से सारा पानी नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा करके डालना है। और टोटल एक चौथाई कप पानी इस पेस्ट में ऐड होता है।
अब आपके जो ड्राई मिक्सचर है उस पर डिपेंड करता है, पानी ज़्यादा भी डल सकता है, कम भी डल सकता है, लेकिन इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए जैसे आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, ना ज़्यादा पतला है ना ज़्यादा गाढ़ा है। तो अब ये मिक्सचर आपने डाल देना है Fish में। और सबसे मेन बात, ये मिक्सचर तभी आपने डालना है जब आपने Fish को fry करना है, यानी कि जब आपने fry करने लगना है उससे पाँच मिनट पहले इसको मिक्सचर को डालना है। आपने रात को रख डाल के इसको नहीं रखना, वरना Fish ढीली fry होगी, ठीक है। मैरिनेट आपने पहले मसाले लगा के रख देना है और जब fry करना है तब ये मिक्सचर लगाना है, ठीक है। तो अब इसको चलते हैं fry करने की तरफ। आपको मैं पहले ही बता दूँ, इस बात का ख्याल रखिएगा, ये मिक्सचर तभी डालना है जब fry करना है, ठीक है, वरना Fish जो है फिर ढीली बनेगी। अब ऑयल जो है ना मैंने फुल गरम कर लिया, आप देख सकते हैं धुआं निकल रहा है इसमें से, हाई फ्लेम पे ऑयल गरम कर लिया था। अब आपने जी इसके अंदर डालनी है Fish, एक एक करके मैं इसमें डाल रही हूँ। आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने Fish का पीस डाला है तो इस तरह से बबल्स बनने लगे हैं, क्योंकि जो ऑयल है वो बहुत अच्छे से मैंने गर्म किया हुआ है। तो ऑयल अच्छे से गर्म होगा तभी Fish अच्छी fry होगी। तो अब जैसे ही आपने Fish डालनी है आपने फ्लेम को मीडियम कर देना है। अब मीडियम फ्लेम पे Fish को fry करेंगे और दोनों साइड्स को आपने पाँच पाँच मिनट के लिए fry करना है, ठीक है। और ये आपके जो Fish के पीस है उस पर भी डिपेंड करता है कि वो बड़े हैं या छोटे हैं। मेरे पास जो Fish के कुछ पीसेस हैं वो बड़े हैं और कुछ छोटे हैं, तो जो छोटे पीस हैं वो जल्दी fry हो जाएंगे और जो ज़रा बड़े पीस हैं उसको fry करने में टाइम लगेगा, तो आप उस हिसाब से फिर fry कीजिएगा, ठीक है। और जो बोनलेस Fish होती है वो तो तकरीबन छः सात मिनटों में fry हो जाती है, लेकिन जो जो कांटे वाली Fish है और ख़ास तौर पे जिसके पीसेस बड़े होते हैं उसे टाइम लगता है। तो इस तरह से बस आपने fry करते जाना, साइड्स को चेंज करते करते, और फ्लेम मीडियम रखनी है, ठीक है। यहाँ पर पूरे दस मिनट हो चुके हैं Fish को fry होते हुए। तो अब इस पॉइंट पे फ्लेम को आपने हाई करके इस तरह से प्रेस करना है Fish को, ताकि Fish में जो एक्स्ट्रा पानी होता है वो खुश्क हो जाए। तो ये करना ज़रूरी है, आपने एक से दो मिनट ये स्टेप लाजमी फॉलो करना है Fish को प्रेस करते हुए, ठीक है। तो इस तरह Fish का पानी खुश्क हो जाएगा और जो Fish में एक्स्ट्रा ऑयल है वो भी निकल जाएगा, क्योंकि हाई फ्लेम पे Fish को fry करने से एक्स्ट्रा ऑयल जज़ब नहीं होता Fish में। तो इस तरह से बस आपने Fish को एक ट्रे में निकालते जाना है। तो ट्रे में आपने ना ही टिश्यू पेपर रखना है ना ही कोई कागज़ रखना है, वरना Fish ढीली पड़ जाती है। बस इसी तरह Fish के पीसेस को निकाल लेंगे और ज़बरदस्त क्रिस्पी और क्रंची हमारी टेस्टी Fish Fry तैयार है। ये न्यू स्टाइल की Fish Fry आपने लाजमी ट्राई करनी है, इंशाल्लाह आपकी पूरी फैमिली फ़ैन हो जाएगी। मेरी पूरी फैमिली को तो रेसिपी बहुत पसंद आई है। अब आप लोग भी ट्राई कीजिए और मुझे फीडबैक लाजमी दीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन को प्रेस कर लें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।